यस हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप अच्छे होंगे, आपके घर पर सब अच्छे होंगे। मैं kush kumar स्वागत करता हूं आप लोगों के आप ही के इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है iq adda and easy learning. आज मैं history mcq test series का पार्ट दस, दसवां हिस्सा लेकर आया हूं। याद रखिएगा ये एमसीक्यू test series मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में कराता हूं, इसे कोई भी देख सकता है। State public service commission, railway, NET, STET, PGT, TGT जो भी हो, हर कोई इसे देख सकता है। इसे मैं डेली बनाने का कोशिश करता हूं, तो मैं कुछ पॉलिटी के एक सेट चला रहा हूं, दूसरा हिस्ट्री का दूसरे सेट चला रहा हूं और NCERT बेस में एमसीक्यूज करा रहा हूं, चैप्टर वाइज मैं कराते जा रहा हूं। ठीक है, धीरे धीरे मैं सब लेकर आऊंगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो पसंद आए तो like share कमेंट जरूर करिएगा। चलिए तो आज का सेशन स्टार्ट करता हूं मैं। History MCQ test series part ten. मेरे पीछे बहुत जोड़ों की बारिश हो रही है, पता नहीं बिजली कड़क जाए तो क्या होगा। ठीक है, और मैं इधर रिकॉर्ड कर रहा हूँ, कोई बात नहीं, आगे चलता हूँ मैं। आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो पहले वाले नौ पार्ट मैंने प्लेलिस्ट में डाल दिया, प्लेलिस्ट में जाकर के टेस्ट सीरीज लगा सकते हैं टेस्ट से, और अनुमान लगाइए, खुद को जांचिए कि कितना मेरा सही होता है, कितना मेरा गलत होता है, उसके आधार पर फिर से आगे रिवीजन करते रहिए। ठीक है, चलिए आज का पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 91 कहता है कृष्णदेव राय ने किस भाषा में अमुक्त माल्यद काव्य की रचना की? ठीक है, तो आपके पास चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन कहता है संस्कृत, दूसरा है तमिल, तीसरा है तेलुगु, चौथा है मराठी। मतलब किस भाषा में आमुक्त माल्यद काव्य है वो किस भाषा में लिखा गया है और ये कृष्णदेव राय के द्वारा लिखा गया, तो कौन सा भाषा है? संस्कृत, तमिल, तेलुगु या मराठी? तो इसका आंसर क्या होगा? देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन सी तेलुगु। ठीक है, याद रखिएगा कृष्णदेव राय दक्षिण भारत से संबंध रखते हैं, ये तो आप लोग को पता होगा, आपने पढ़ा होगा, विजयनगर साम्राज्य के बारे में पढ़ा होगा तो आपको पूरी तरह से पता होगा ये तेलुगु भाषा से संबंध रखते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर होगा सी तेलुगु। अच्छा, अब मैं थोड़ा बताता हूँ। विजयनगर साम्राज्य में कृष्णदेव राय एक बहुत ही आ, मतलब तेज प्रतापी राजा रह चुके थे अपने समय में। इनका कार्यकाल था 1509 से लेकर के 1529 तक। ठीक है, एक और बात मैं बता देता हूँ कृष्णदेव राय के बारे में। जब 1526 में पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने मुगल साम्राज्य की स्थापना कर ली, उसके बाद बाबर ने बाबरनामा की रचना किया था। ठीक है, अब बाबरनामा में उसने विजयनगर और कृष्णदेव राय की प्रशंसा की है, चर्चा की उसके बारे में, क्योंकि उसके काल में, क्योंकि विजयनगर साम्राज्य में कृष्णदेव राय का टाइम पीरियड पंद्रह सौ उनतीस तक था और उसी दौरान तो बाबर का कार्यकाल था उत्तर भारत में, दक्षिण भारत में ये थे, तो उन्होंने उसका चर्चा किया है। ठीक है, ऐसा माना जाता है कि जब कृष्णदेव राय का जो कार्यकाल था उस समय दक्षिण भारत मतलब विजयनगर साम्राज्य जो था ऐश्वर्य और शक्ति के रूप में बहुत ऊंचे स्तर पर पहुंच चुका था, ठीक है, बहुत विकास किया हुआ था, ठीक है। आगे चलता हूं मैं क्वेश्चन नंबर 92 पर। क्वेश्चन नंबर 92 निम्नलिखित को मिलाएं, ये मैच द फॉलोइंग है, इसको मिलान करना है, ठीक है। तो पहला है सोना, असरफी, तांबा, रुपया, चांदी, दाम। तो आपके पास पहला ऑप्शन है एक का ए, दो का बी, तीन का तीन। दूसरा ऑप्शन जाता है एक का दो, दो का तीन, तीन का एक। चौथा है एक का एक, दो का तीन, तीन का दो, और लास्ट ऑप्शन है एक का तीन, दो का एक और तीन का दो। देखिए ये क्या है कि एक साइड आपको कुछ एलिमेंट्स दिए हुए हैं और दूसरे एलिमेंट से मैच करना है। मैं बता देता हूँ ये मैंने क्वेश्चन कहाँ से लिया, शेर शाह सूरी का चैप्टर जो है मैंने वहां से उठाया है। याद रखिए जब हुमायूं के बाद शेर शाह सूरी ने बिलग्राम का युद्ध में हुमायूं को भगा दिया था, मृत्यु हो गया था, उसको खत्म करके शेर शाह सूरी ने सूरी वंश की स्थापना किया था 1540 में। तो शेर शाह ने कुछ सिक्के जारी किए थे, उन्हीं में से सिक्के थे कुछ सोने के, तांबे के, चांदी के। तो उस सोने के सिक्के को, चांदी के, तांबे के सिक्के को क्या किस नाम से जाना जाता था, वहां से क्वेश्चन मैंने लिया है। ये याद रखिएगा हिंदी इंग्लिश दोनों में है, इसे हर कोई देख सकता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, देखिए मैं मैच करता हूँ, एलिमिनेट करना स्टार्ट करता हूं मैं। तो सोना का असरफी बोला जाता था, ठीक है। तो एक का ए जाना चाहिए, तो ऑप्शन ए में और सी में आपको दिख रहा है, तो बी को ऐसे हम कैंसिल कर दीजिए, बी नहीं होगा और डी भी नहीं होगा। आपके पास बचता है ऑप्शन ए और ऑप्शन सी। तो अब क्या होगा, देखिए रुपए चांदी को बोला जाता था, तो तीन का दो ऑप्शन सी में है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, मतलब सोना का असरफी, तांबा का दाम, चांदी का रुपए, ठीक है। याद रखिए मैंने पहले बता दिया कहां से लिया, क्वेश्चन क्या था, नहीं था, हाँ था, सब मैंने बता दिया है, ठीक है। शेरशाह सूरी का टाइम पीरियड क्या था ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, आपका होमवर्क रहा। अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 93 कहता है सिंध के शासक दाहिर की राजधानी कहाँ थी। आपके पास चार ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है वेल्लोर, दूसरा ऑप्शन है कराची, तीसरा ऑप्शन है एलोर, चौथा ऑप्शन है काबुल। तो इसका आंसर क्या होगा, वेल्लोर, कराची, एलोर और काबुल। दाहिर की राजधानी कहाँ थी? देखिए इसका आंसर होगा एलोर, याद रखिएगा, ठीक है। अब थोड़ा सा मैं बताता हूं, ये जो दाहिर था ये सिंधी सैन राजवंश का अंतिम शासक था, ठीक है। इसका समय काल था 669, मतलब छह सौ उनहत्तर से लेकर के 712 ईस्वी तक, ठीक है। अच्छा एक और बात याद रखिए, 712 तक ही क्यों रहा? मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर आक्रमण किया था 712 में, और इसी आक्रमण के अंतर्गत दाहिर की हत्या हुई थी, मृत्यु हुई थी। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है पब्लिक सर्विस कमीशन से लेकर ग्रुप डी तक का, ठीक है, railway group D, MTS, SSC जो भी हो, ठीक है। तो 712 में मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर आक्रमण किया, तो क्वेश्चन हर बार पूछा गया है, ठीक है। अच्छा एक बात बताइए कि दाहिर के पुत्र का नाम क्या था? ये इंटरव्यूज वगैरह पूछ लिए जाते हैं जब इसके कंटेंट आते हैं तो, ठीक है। Public service commission match the following type का जो क्वेश्चन है तो उसमें भी आता है। उनका, उसके पुत्र का नाम था जय सिंह धीर, याद रखिएगा जय सिंह धीर। अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन 94, ज्यादा समझाने में वक्त भी बीत जाता है, लोग बड़े वीडियो देखना ही पसंद नहीं करते हैं, ठीक है।
चलिए, किसे आयुर्वेद का प्रथम आचार्य तथा प्रवर्तक माना जाता है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है धन्वंतरी, दूसरा ऑप्शन है चरक, तीसरा ऑप्शन है वारामिहिर, चौथा ऑप्शन है ब्रह्मगुप्त। क्या होगा? आयुर्वेद का प्रथम आचार्य प्रवर्तक कौन होगा? इसका आंसर क्या है? धन्वंतरी, चरक, वारामिहिर या ब्रह्मगुप्त? देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन ए धन्वंतरी। चलिए मैं थोड़ा सा बता देता हूं, ये जो चारों हैं ये सारे गुप्त काल के थे, विशेषज्ञ, विद्वान, ठीक, प्रखर, ठीक है। अब एक चीज और मैं बताता हूं, ये जो ऑप्शन धन्वंतरी और चरक है ये दोनों आयुर्वेद के प्रवर्तक थे, विशेषज्ञ थे, याद रखिएगा विशेषज्ञ थे धन्वंतरी और चरक। और ऑप्शन सी और डी जो है वारामिहिर और ब्रह्मगुप्त, ये दोनों खगोलविद थे। कंफ्यूज मत होइएगा, ये दोनों खगोलविद थे, तो कभी भी दूसरे टाइप का क्वेश्चन घुमा के पूछे तो याद रखिएगा वारामिहिर और ब्रह्मगुप्त खगोलविद थे और धन्वंतरी चरक ये आयुर्वेद के विशेषज्ञ थे और चारों गुप्त काल से संबंधित हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन 95 कहता है सिखों के गुरुमुखी लिपि का आविष्कारक किसे माना जाता है? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन कहता है गुरु नानक, दूसरा ऑप्शन है गुरु अंगद, तीसरा ऑप्शन है गुरु अमरदास, चौथा गुरु रामदास। क्या होगा इसका answer? A B C D में देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन बी गुरु अंगद। ये ये लोग इतने अच्छे कैरेक्टर हैं, मतलब मैं मेरा पॉइंट ऑफ व्यू किया पृथ्वी खत्म हो जाना इन लोग का नाम नहीं खत्म होगा। ये लोग इतने अच्छे लोग थे, इन्होंने अपने साम्राज्य के लिए, अपने समाज के लिए, अपने लोगों को, अपने भाई बहनों के लिए क्या नहीं किए, कुर्बान होते चले गए, है ना। पढ़िएगा इनको, सिखों का जो आंदोलन था, ये कार्यक्रम था, उनके जो सामाजिक व्यवस्था थे, पढ़िएगा, बहुत अच्छा है ये, ठीक है। मैं तो फैन हूं इनके बारे में। चलिए, तो इसका आंसर होगा गुरु अंगद। अच्छा मैं थोड़ा बताता हूँ, गुरु नानक, सिख गुरु के संस्थापक गुरु नानक को बोला जाता है। ये दसवें गुरु में पहले गुरु थे गुरु नानक, ऑप्शन ए वाले। अब आता है गुरु नानक के शिष्य कौन थे? ये क्वेश्चन घुमा घुमा के मैं बता दे रहा हूं आपको। गुरु नानक के शिष्य कौन थे? तो गुरु अंगद थे। दूसरा टाइप का क्वेश्चन पूछता है गुरु अंगद के गुरु कौन थे? तो हो जाएगा गुरु नानक, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा, गुरु अंगद का कार्यकाल क्या था, टाइम पीरियड क्या था? तो पंद्रह से, कभी कभी याद रखिएगा 1538 भी रहेगा, 38, ठीक है, कभी कभी 39 में रहेगा, दोनों ध्यान दीजिएगा, अलग अलग बुक में अलग है, लेकिन मैंने उनचालीस से देखा है, कहीं मैंने खुद देखा है, कहीं एक ही बुक में 38 लिखा है, कहीं उनचालीस लिख दिया है, ठीक है। तो इस पर और मैं थोड़ा रीड करूं, ऐसे मैंने उनचालीस लिया है, ठीक है, पंद्रह सौ उनचालीस से पंद्रह सौ बावन तक है, ठीक है, गुरु अंगद का कार्य समय है, ठीक है। अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर 96 कहता है अशोक किस स्तंभ लेख में स्वयं कहता है किया चू धमे, मतलब धम क्या है? आपके पास ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है दूसरे स्तंभ लेख, दूसरा ऑप्शन है तेरहवें स्तंभ लेख, पहल, तीसरा ऑप्शन है पहला स्तंभ लेख और अंतिम ऑप्शन है पांचवें स्तंभ लेख। तो इसका आंसर क्या होगा? दूसरा, पहला, दूसरा, तेरह, पांचवा क्या होगा? इसका आंसर क्या होगा?
देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, दूसरा स्तंभ लेख। चलिए एक थोड़ा सा और मैं इसमें बताता हूँ, स्तंभ लेख नंबर दो और नंबर सात ये दोनों में धम्म के बारे में चर्चा किया, ठीक है। पांचवें में क्या, जो ऑप्शन डी पांचवें में क्या स्तंभ चर्चा करता है, जो अपने कार्यकाल जो जो चौदह वर्ष पूरा करता उस दौरान जो धर्म महामत जो विशेषज्ञ थे उनके आ, क्या बोलते हैं साम्राज्य में, तो उसकी नियुक्ति और उनके कर्तव्यों की चर्चा किया गया है। पांचवें तेरह में कलिंग विजय है, पहला में तो आपको क्या है वो आप आपका होमवर्क है। चलिए ठीक है, अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 97 कहता है निम्नलिखित में से किस जगह की चर्चा कल्हण की राजतरंगिणी की गई है, राजतरंगिणी में की गई है, गई गई टाइपिंग में छूट गया थोड़ा, ठीक है, लड्डू सा क्वेश्चन है। आंसर क्या होगा, पाटलिपुत्र, कलिंग, कश्मीर या मगध? सीधा सीधा आंसर है, आपने पढ़ा होगा, एलिमिनेट करिएगा तो आप एक ही बचेगा कश्मीर, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 98 क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 90 कहता है बहमनी साम्राज्य की स्थापना किसने की? आपके पास चार ऑप्शन है, पहला है मोहम्मद तुगलक, दूसरा है अलाउद्दीन हसन, तीसरा हसन गंगू, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं है, तो एक ही नाम दो बार आ गया। अच्छा ठीक है, वो हाँ, मैंने लास्ट में एडिट कर दिया। देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन बी और सी दोनों, क्योंकि अलाउद्दीन हसन का ही नाम है हसन गंगू, ठीक है, तो दोनों एक ही है। तीसरा ऑप्शन ई जाएगा इसका, बी और सी दोनों, ठीक है। बहमनी साम्राज्य की स्थापना दोनों ने किया था। अच्छा एक बात मैं बताता हूँ, दिल्ली सल्तनत के बाद बहमनी साम्राज्य आता है, दिल्ली सल्तनत खत्म होता है उधर, ठीक है, पंद्रह सौ सत्ताईस अट्ठाईस में, पंद्रह सौ सत्ताईस में, ठीक है, तब इधर ये मतलब मतलब पंद्रह सौ सत्ताईस अट्ठाईस बताता हूँ, ठीक है, मतलब पंद्रह सौ छब्बीस में खत्म होता है, दिल्ली डायनेस्टी पूरी तरह खत्म हो जाता है, ठीक है। दक्षिण भारत तरफ देखेंगे तो तेरह सौ सैंतालीस से लेकर के पंद्रह सौ सत्ताईस तक इसका साम्राज्य रहता है, ठीक है, याद रखिएगा। इसका विस्तार कहाँ हुआ था, जो उत्तर में, उत्तर भारत में बरार से लेकर के दक्षिण भारत में कृष्ण रिवर, कृष्ण नदी तक रहा था। ये पूरा 180 साल रहा था और 18 शासक इसमें आए थे। सारे क्वेश्चंस मैं बता देता हूँ धीरे धीरे करके, एक क्वेश्चन में चार चार पांच पांच ऑब्जेक्टिव बन जाते हैं, ठीक है, आप लोग बस ध्यान देते रहिएगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में आजाद हिंद फौज की स्थापना किसने की थी? आपके पास चार ऑप्शन है, पहला सुभाष चंद्र बोस, दूसरा तेग बहादुर सप्रू, तीसरा मोहन सिंह, चौथा कैप्टन मोहन सिंह। क्या होगा आंसर? चलिए एलिमिनेट करते हैं, बी को हटाते हैं, सी को भी हटाते हैं। अब क्या होगा आंसर? बहुत कोई सुभाष चंद्र बोस मार दिए होंगे, मुझे पता है। चलिए इसका आंसर होगा कैप्टन मोहन सिंह। सी मत मार दीजिएगा, मैंने जानबूझकर टाइप किया ऐसा। कैप्टन यदि रहा रहा ऑप्शन में तो कैप्टन वाले को मारिएगा, यदि कैप्टन वर्ड नहीं रहा तब मोहन सिंह पर मार सकते हैं आप, आंसर दे सकते हैं, ठीक है। कब स्थापना हुआ था? एक सितंबर 1942 को स्थापना होता है, क्या बोलते हैं, आजाद हिंद फौज कहाँ हुआ था? मलाया नाम का एक जगह था, उसी जगह पे स्थापना किया था कैप्टन मोहन सिंह ने, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड है, आज का अंतिम क्वेश्चन होगा क्योंकि मैं दस दस क्वेश्चन करके लेके आता हूं, ठीक है।
निम्नलिखित में से एकेश्वरवाद का प्रचार प्रसार किसने किया था? आपके पास चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन कहता है आपका विद्याधर महाजन, दूसरा ऑप्शन है स्वामी विवेकानंद, नन हो गया नंद के जगह, हाँ कोई बात नहीं। तीसरा है महात्मा गांधी, चौथा है राजा राम मोहन रॉय। तो क्या होगा? देखिए इसका आंसर होगा राजा राम मोहन रॉय, याद रखिएगा। जब आप पढ़िएगा समाज सुधार आंदोलन, जब पढ़िएगा सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन जब पढ़िएगा, उनमें स्वामी विवेकानंद है ना, राजा राम मोहन राय, विद्याधर महाजन का नाम हमेशा आता है। कैरेक्टर बहुत अच्छे हैं विवेकानंद, राजा राम मोहन, पढ़िए इन लोगों के बारे में जानकारी लीजिए, सीखिए। ये पबजी और ये फ्री फायर में कुछ नहीं लिखा हुआ है ना, पढ़िए इसको। टिकटॉक में कुछ नहीं, इन सब में कुछ सीखने को मिलेगा, जानने को मिलेगा, है ना, ठीक है। इन्होंने नवजागरण आंदोलन भी चलाया था, ठीक है। अच्छा याद रखिएगा, एक छोटा सा एक चीज याद आ गया सडनली, राजा राम मोहन रॉय ने ईस्ट इंडिया कंपनी में कब काम किया था? ये काम किए थे 1804 से लेकर 1814 ईस्वी तक। ये क्यों याद आ गया? क्योंकि रेलवे में पूछा गया, मैंने कल ही देखा था प्रैक्टिस सेट रेलवे का RRB का प्रीवियस ईयर, तो इसमें पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। और Uttar Pradesh public service commission का भी क्वेश्चन है ये, ठीक है। चलिए तो आज इतना ही है, चलिए तो ठीक है, आज इतना ही है। अगली क्लास में मैं लेकर आता हूँ। वीडियो पसंद है तो like share कमेंट जरूर करिएगा। ये न्यू चैनल है, इसको ग्रोथ करने में आप लोग को सहायता की जरूरत है, क्योंकि आपके लिए मैं मेहनत करता हूँ, आपके भविष्य के लिए मेहनत करता हूँ, ठीक है। फिर मिलता हूँ मैं, ये हिंदी इंग्लिश दोनों में लेके आता हूँ, और मैं धीरे धीरे NCERT बुक्स को भी चैप्टर वाइज लेके आऊंगा, सारे सब्जेक्ट के लेकर आऊंगा धीरे धीरे करके, ठीक है। धन्यवाद, खुश रहिए, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, बड़ों से आशीर्वाद लेते रहिए, छोटों को प्यार देते रहिए। Thank you very much, फिर मिलता हूँ मैं, धन्यवाद, जय हिंद।